नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, international business trainer, corporate trainer and motivational speaker. आप सभी का स्वागत करता हूं rich mindset and financial intelligence की इस वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूं आठ ऐसे एलिमेंट्स जिनका इस्तेमाल करके आप अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव कर सकते हैं और अपने फाइनेंशियल गोल को अचीव करने के लिए कौन कौन से स्टेप्स आपको अपनाने हैं ये भी ठीक से समझ सकते हैं। अगर आप rich mindset और फाइनेंशियल इंटेलिजेंसी को अचीव करना चाहते हैं तो पूछिए अपने आप से ये पांच प्रश्न। इन प्रश्नों को सबसे पहले डायरी में नोट करें और एक एक सवाल का गहनता से जवाब दें। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं एट स्ट्रीम्स ऑफ income, आय के आठ ऐसे रिसोर्स, यदि आप उनमें से चार या पांच रिसोर्स को भी फॉलो करते हैं तो आप एक बहुत अच्छी income अर्न कर सकते हैं और अपने लॉन्ग टर्म गोल को हासिल भी कर सकते हैं। साथ ही साथ रिचनेस की जर्नी में ये आठ नियम आपके बहुत काम आने वाले हैं और ये नियम मैंने लिए हैं the secret of millionaire mindset and business mantra book से। एट स्ट्रीम ऑफ income में तीन महत्वपूर्ण पहलू हैं। सबसे पहला है Active Income, दूसरा है passive income और तीसरा है how to save tax. अगर आप इन तीन चीज़ों का सही तरीके से अनुकरण करते हैं, पालन करते हैं, तो आप कम समय में अधिक पैसा कमा सकते हैं और अमीर बनने की इस यात्रा में कम समय में सफलता हासिल कर सकते हैं। And the next that is rental income. यहां ये बात समझना बहुत जरूरी है कि रेंटल income केवल ओन्ड प्रॉपर्टी, चाहे वो रेजिडेंशियल हो या कॉमर्शियल हो, इसी से नहीं आती। आपके गैजेट्स, आपके इक्विपमेंट्स, आपकी फर्दर जो एसेट्स हैं वो भी आपको रेंटल income देती हैं। जैसे अगर आपके पास कार है तो you can let out your car. अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं तो you can let out your electronic gadgets. अगर आपके पास कोई एक्स्ट्रा इंफ्रास्ट्रक्चर है तो उसको शेयरिंग बेस पर भी आप let out कर सकते हैं, जो आपके लिए income का बहुत अच्छा रिसोर्स हो सकता है। And the next that is royalty income. आपने कोई ऐसा काम किया है जिसकी वजह से आपको रेगुलर रेकरिंग रेवेन्यू के रूप में रॉयल्टी income मिल रही है। लाइक like, आज जो वीडियो मैं यूट्यूब पर बना रहा हूं ये आप लोगों के लिए फ्री है, लेकिन जब इस पर यूट्यूब की पार्टनरशिप के साथ हमें एडवर्टीजमेंट दिखाई देती है तो उस एडवर्टीजमेंट से मिलने वाला रेवेन्यू यूट्यूब और हम आपस में शेयर करते हैं और ये जो income है वो रॉयल्टी income है। एक बार वीडियो बनाने के बाद आजीवन उससे आने वाली income हमारी रॉयल्टी income के रूप में काम करती है। और रॉयल्टी income के और बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे बुक्स। मैं इतनी जो बुक्स पब्लिश करता हूं, जब पब्लिशर उन बुक्स को बेचता है तो उससे होने वाले प्रॉफिट पे रॉयल्टी मुझे पे करता है। ठीक उस तरह से आज हमारे कंपनी के, हमारे इंस्टीट्यूट्स के बहुत सारे फ्रेंचाइजी हैं और फ्रेंचाइजी हमारे नाम और ब्रांड का इस्तेमाल करने की वजह से जो income हमें पे करता है वो भी रॉयल्टी income में काउंट होती है। And the next that is capital gain. और कैपिटल गेन का मतलब है कि आपकी रियल एस्टेट की वैल्यू अप्रिशिएट हो जाए या आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन या शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हो जाए। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का मतलब है एक प्रॉपर्टी जो आपने आज खरीदी है, दस साल बाद हो सकता है उसकी वैल्यू चार गुना पाँच गुना हो जाए, ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है। लेकिन जो शेयर आपने अभी खरीदे हैं नेक्स्ट सिक्स मंथ में उनकी जो वैल्यू हाइप होगी that is known as short term capital gain. यहाँ एक बात समझना जरूरी है कि टैक्सेबल income का जो प्रॉफिट है वो जो हमें मिलता है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका इन्वेस्टमेंट शॉर्ट टर्म था या लॉन्ग टर्म था। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको शेयर मार्केट से प्रॉफिट हुआ है और वो कम समय अवधि में हुआ है, मतलब एक महीने से लेके ग्यारह महीने के बीच में, तो उस पर लगने वाला टैक्स कंपैरेटिवली ज़्यादा होगा। और यदि वो कैपिटल गेन आपको तीन साल में हुआ है तो आपका लगने वाला टैक्स टोटल income का केवल टेन परसेंट होगा। टैक्स सेविंग income भी एक तरह की फाइनेंशियल गोल को अचीव करने के लिए income है, इसीलिए ऐसी प्लानिंग करें जिससे आप टैक्स को सेव कर सकें। Money you saved is equal to money you earned. And the next that is recurring income. वो सभी income जो आपको रेगुलर मिलती रहती है, चाहे वो डेली बेसिस पर हो, चाहे वो वीकली बेसिस पर हो, मंथली हो, ईयरली हो, उस income को रेकरिंग income कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप कोई प्रोडक्ट कंज्यूमर के लिए बनाते हैं, आप बाजार में अपना कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं, लेकिन उस प्रोडक्ट की आफ्टर सेल्स के लिए आप अपने कंज्यूमर को ए एम सी देते हैं, तो A M C is a part of recurring income, जो आपका कंज्यूमर जब तक उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेगा आपको रेकरिंग income देता रहेगा। उदाहरण के लिए अगर आपकी बिल्डिंग में कोई लिफ्ट लगी है तो लिफ्ट का ए एम सी कराना ज़रूरी होता है, ताकि आपके साथ लिफ्ट में कोई भी दुर्घटना हो या किसी तरह की परेशानी हो तो आप तुरंत कंपनी को कॉल कर सकें। और उस कंपनी के लिए ये एक रेकरिंग income होती है, क्योंकि हर साल ए एम सी के रूप में वो कंपनी उससे चार्ज करती है। Same as investment in gymnasium, अगर आपने एक जिम्नेजियम बनाया है that is one time investment, पर उससे मिलने वाली जो income होगी वो एक रेकरिंग income होगी। आज बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो रेकरिंग income मॉडल पर काम करती हैं, जैसे हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स। इन्होंने एक बार सब्सक्रिप्शन दिया और रेगुलर आपसे सब्सक्रिप्शन चार्ज करते रहते हैं, जिसकी वजह से उनको एक रेकरिंग रिवेन्यू मॉडल में बहुत बड़ा एप्रिसिएशन मिलता है। तो फ्रेंड्स, ये थे वो आठ ऐसे स्टेप्स, आठ ऐसे स्ट्रीम्स जिनमें आप अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव कर सकते हैं और आने वाले समय में आप भी रिच बन सकते हैं। अगर आपके मन में फाइनेंशियल लिटरेसी से संबंधित यदि कोई भी प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव कर सकें। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके। ये केवल तभी संभव है जब आप और हम मिलकर इस मुहिम को पूरा करेंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।